जी हाँ, उन्होंने क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा दिया। उन्होंने कहा कि सर disclosure requirements क्या हैं, what are the requirement to disclose. Company के अंदर आप फटाफट बना लेंगे एक बढ़िया सी कमेटी सेक्सुअल हरासमेंट रोकने के लिए, लेकिन इसको कहीं पे अगर हम डिस्क्लोज ही नहीं करते तो उसका फायदा क्या। Sexual harassment at work place, ये एक बहुत ही गंभीर मुद्दा है और धीरे-धीरे इंडिया में इससे बहुत सारे केसेस रिपोर्ट होने लगे हैं। इसी चीज़ को चेक करने के लिए बनाया गया था sexual harassment of women of at work place prevention prohibition and redressal act 2013। और जब से ये एक्ट बना है तब से ये हमारे कंपनी लॉ के पेपर का एक रेगुलर फीचर है, लगातार इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। और जैसे ही क्वेश्चन पूछा जाता है हम फटाफट लिखने लग जाते हैं कि अगर आपकी कंपनी में फलाना नंबर ऑफ एम्प्लॉइज है तो आपको फलानी कमेटी बनानी पड़ेगी। लेकिन इस बार जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि हमारे पेपर सेटर दिन ब दिन और ज़्यादा स्मार्ट होते जा रहे हैं, उन्होंने थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा दिया। उन्होंने कहा कि every company is required to comply with disclosure requirements under sexual harassment of women at workplace act. जी हाँ, उन्होंने क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा दिया। उन्होंने कहा कि सर disclosure requirements क्या हैं। चलिए जानते हैं इस एक्ट के अंदर कहां पर है डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट जो कि बोर्ड रिपोर्ट के अंदर लिखनी होती है। ऐसी कौन सी रिक्वायरमेंट्स है, तो आइए ढूंढते हैं उन रिक्वायरमेंट्स को। तो sir as per section 134 read with rule 85X of companies act accounts rules 2014, ठीक है जी, इस रूल्स के हिसाब से क्या हर कंपनी, हर कंपनी एक्सेप्ट कौन सी जो कि स्मॉल कंपनी है या फिर जो वन पर्सन कंपनी है, यानी छोटी सी कंपनी है जो एक ही व्यक्ति चलाते हैं, is required to include the following in its directors report. Director report में ये चीज डालनी होती है। और डायरेक्टर्स रिपोर्ट कहाँ होती है, कहाँ होती है, कहाँ होती है, वो होती है हमारी एनुअल रिपोर्ट में, राइट। तो एनुअल रिपोर्ट के अंदर जो डायरेक्टर रिपोर्ट हम जो सबमिट कराते हैं उसके अंदर हमें क्या क्या डालना होता है, statement that the company has complied with the provisions relating to the constitution of internal complaint committee. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी है, इसके बारे में आने वाली वीडियोस में जानेंगे। फिलहाल अभी इस वाले क्वेश्चन पर फोकस करते हैं। Under sexual harassment of women at prevention, women at workplace prevention prohibition and redressal act 2013, इस एक्ट के अंदर बनाई गई ये जो इंटरनल कमेटी है, इसके, इसकी जो भी कंप्लायंसेस है इसके बारे में हमें डायरेक्टर्स रिपोर्ट के अंदर लिखना होता है। ये कंपलसरी है। किसको लिखना होता है जी? हर कंपनी को, एक्सेप्ट स्मॉल कंपनीज और वन पर्सन कंपनी, इन्हें नहीं लिखना होता जी।
ठीक है जी, अभी हम आगे इसको जरा डिटेल में पढ़ेंगे तो हम समझेंगे कहाँ पे कंफ्यूजन फंसने वाली। तो चलिए जानते हैं कि disclosure requirement under sexual harassment of of women at work place act क्या है। सबसे पहले समझते हैं एक्ट कहता क्या है। ये एक्ट ही कहता है कि it is applicable to every work place. Her work place के ऊपर है जी जहां पे 10 या 10 से ज्यादा एम्प्लॉइज काम करते हो, ठीक है जी, 10 या 10 से ज्यादा करते हो हर वर्क प्लेस पे, ठीक है जी। हर वर्क प्लेस मतलब हर वर्क प्लेस, हर एस्टेब्लिशमेंट, हर कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी हो सकता है जी। अब आप समझे इसका जो दायरा है वो सिर्फ कंपनीज एक्ट तक सीमित नहीं है। हर जगह जहां पर एम्प्लॉइज होते हैं और अगर 10 से ज्यादा एम्प्लॉइज हैं तो आपके ऊपर ये एक्ट एप्लीकेबल हो जाता है। आप सबको बनाना पड़ता है क्या, एक इंटरनल कंप्लेंट कमिटी, ठीक है जी। ये कंपलसरी है, चाहे वो कंपनी हो चाहे कंपनी फॉर्मेट ना हो, प्रोप्राइटरी हो चाहे यू नो पार्टनरशिप हो या कोई भी फॉर्मेट हो, अगर वहां पे 10 या 10 से ज्यादा एम्प्लॉइज काम करते हैं तो सर आपको बनानी है इंटरनल कंप्लेंट कमेटी। देखा आपने, कंफ्यूजन शुरू हो गई है ऑलरेडी। यहां पे तो कह रहा है कंपनी नहीं भी हो तब भी बनानी है। और अभी हमने पिछली स्लाइड में क्या पढ़ा था, चलिए फटाफट वापस चल के एक बार पढ़ लेते हैं। हमने पिछली स्लाइड में पढ़ा था कि स्मॉल कंपनीज और वन पर्सन कंपनीज के ऊपर ऐसी कोई रिक्वायरमेंट है ही नहीं। कंफ्यूजन हो रही है ना जी? तो चलिए मैं आपकी कंफ्यूजन दूर कर देता हूं। कंफ्यूजन यहां पे ये होती है कि जो हमने पहले पढ़ा पिछली स्लाइड में वो है disclosure requirements, ठीक है जी, कि किस किस को अपनी डायरेक्टर रिपोर्ट के अंदर डिस्क्लोज करना है। और अब जब हम sexual harassment of women act पढ़ रहे हैं तो अब हम ये पढ़ रहे हैं कि किस किस के ऊपर ये एप्लीकेबल है, यानी 10 या 10 से ज्यादा एम्प्लॉइज अगर आपके यहाँ काम करते हैं तो आपको इंटरनल कंप्लेंट कमेटी बनानी ही बनानी है। इसको डिस्क्लोज करना है या नहीं करना, ठीक है ना, ये मुद्दा हमने पिछली स्लाइड में कवर किया था, ठीक है जी। डिस्क्लोज तब करना है जब आप एक कंपनी है और अगर आप स्मॉल कंपनी या वन पर्सन कंपनी नहीं है तो डिस्क्लोज करना है, वरना डिस्क्लोज करने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन इंटरनल कंप्लेंट कमेटी आपको जरूर बनानी है, ठीक है जी। अब एक चीज और जहां मैं आपको यहीं पे क्लियर करना चाहता हूं, काफी लोग मेरे से बाद में कहते हैं कि सर देखो हमारे यहाँ एम्प्लॉइज तो काफी है लेकिन वुमेन एम्प्लॉय तो एक या दो ही है, तो हमें बनानी चाहिए नहीं बनानी चाहिए। तो सर दोबारा से आपके लिए मैं ये सेक्शन पढ़ देता हूं। ये कह रहा है कि it applies to all every work place, establishment, company, organise employing 10 और मोर एम्प्लॉइज। यहां पे कहीं भी ये नहीं लिखा कि फीमेल एम्प्लॉइज होनी चाहिए। अगर 10 से ज्यादा एम्प्लॉय है तो आपको करनी ही करनी है। क्या करनी है जी? कर, करनी है कि section 21 of sexual harassment of women at work place prevention Prohibition Redressal Act 2013 mandates, ठीक है जी, कंपलसरी करता है that internal committee shall prepare an annual report and section 22 of the said act provides that the employer shall include in it report the number of cases filed. ठीक है जी। अब सेक्शन 21 ये कहता है कि हर कंपनी को जरूर एक एनुअल रिपोर्ट बनानी है इंटरनल कमेटी की, और सेक्शन 22 ये कहता है कि इसके अंदर आप ये जरूर लिखेंगे कि कितने केसेस इस एक्ट के अंदर इस कमेटी के पास रिपोर्ट हुए। अब यहाँ पे फिर बड़े सारे बच्चे पूछेंगे कि सर अभी तो आपने कहा था कि स्मॉल कंपनीज और वन पर्सन कंपनी को बनानी नहीं, और अब आप कह रहे हो कि सबको एनुअल रिपोर्ट बनानी है। तो सर अब यहाँ कंफ्यूज क्यों क्या नहीं होना ना, हमने एनुअल रिपोर्ट बनानी है इस कमेटी की, ठीक है जी। ये कंपनी की एनुअल रिपोर्ट नहीं है, कंपनी जो साल में एनुअल रिपोर्ट बनाती है वो अलग होती है, ये अलग रिपोर्ट है, ठीक है जी। इस रिपोर्ट को बनाना सबने है, लेकिन इसको डिस्क्लोज वो भी डायरेक्टर्स रिपोर्ट के अंदर किसने करना है, सिर्फ कंपनीज ने, ठीक है जी, हर कंपनी ने, जो कि स्मॉल कंपनी ना हो और वन पर्सन कंपनी ना हो, ठीक है। थोड़ा कंफ्यूजिंग है इसलिए मैं दोबारा आराम से बता रहा हूं कि sir sexual harassment of women at work place act के हिसाब से हर किसी को जिसके यहां पे 10 या 10 से ज्यादा इंप्लॉइज हो, उन्हें एक इंटरनल कमेटी बनानी है इस तरह के मैटर्स को देखने के लिए, और सभी को साल भर में इस कमेटी ने जो भी काम किया उसका एक लेखा जोखा तैयार करना है, एक एनुअल रिपोर्ट तैयार करनी है, ठीक है जी, ये सबने करना है। अब अगर आप कंपनी है, वो भी अगर आप स्मॉल कंपनी नहीं है या वन पर्सन कंपनी नहीं है, तो इस एनुअल रिपोर्ट को आपने अपनी डायरेक्टर्स रिपोर्ट में भी डालना है, वो डायरेक्टर्स रिपोर्ट जो कंपनी की एनुअल रिपोर्ट का एक हिस्सा होगी। I hope it's clear now. अब फटाफट पढ़ लेते हैं कि इसके अंदर लिखना क्या क्या होता है। तो रूल 14 क्या कहता है, वो बताता है कि एनुअल रिपोर्ट जो बनेगी इसमें क्या क्या लिखना होता है। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं इसमें क्या क्या हमें लिखना होता है। इसमें सबसे पहले लिखना होता है number of complaints of sexual harassment received in a year. जैसा हमने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा, सेक्शन 22 ये एक बात क्लियर करता है कि जो एनुअल रिपोर्ट बनेगी उसमें हम ये जरूर लिखेंगे कि कितनी कंप्लेंट्स हमारे पास आई, ठीक है जी। इसके बाद कितनी वो जो कंप्लेंट्स थी उसमें कितनी हमने डिस्पोज करी, ठीक है जी, और कितनी ऐसी थी जो 90 दिन से ज्यादा पेंडिंग रह गई। ये 90 दिन का क्या फंडा है, ये हम आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे। फिलहाल ये देखिए हमने ये लिखना है कि 90 दिन से ज्यादा कौन सी पेंडिंग पड़ी रह गई थी, ठीक है जी। इसके अलावा नंबर ऑफ वर्कशॉप्स, कितनी वर्कशॉप और कितनी अवेयरनेस प्रोग्राम्स हमने इस सेक्सुअल हरासमेंट की, एक्ट के लिए अपने यहाँ पे कराई। ये भी मैंडेटरी होता है, जब हम आगे इसके ऊपर डिटेल में पढ़ेंगे तो आपको बताएंगे कि क्यों कौन कौन सी करानी चाहिए। ठीक है जी, तो ऐसी कितनी वर्कशॉप्स या अवेयरनेस कैंप या ट्रेनिंग्स हमने अपने यहाँ कराई, ये हम यहाँ जरूर लिखेंगे। और last but not the least लिखेंगे हम what is the nature of action taken by the employer और डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर। जो भी भाई साहब हमारे पास कंप्लेंट आई उसके अगेंस्ट क्या क्या एक्शन लिया गया। तो ये पांचों चीजें हम जरूर अपने you know जो एनुअल रिपोर्ट बनाएंगे, कौन सी एनुअल रिपोर्ट बनाएंगे, internal committee on sexual harassment against women act के अंदर बनेगी जो कमेटी बनी, उसकी जब एनुअल रिपोर्ट बनाएंगे तो ये पांच चीजें हम जरूर कवर करेंगे। क्या क्या करेंगे जी, कितनी नंबर ऑफ कंप्लेंट्स आई, उसमें से कितनी हमने डिस्पोज कर दी, कौन सी ऐसी, कितनी ऐसी कंप्लेंट्स जो नब्बे दिन से ज्यादा पड़ी रह गई, कितनी वर्कशॉप हमने करी इस चीज के लिए अवेयरनेस करने के लिए, और क्या नेचर ऑफ एक्शन हमने लिया उन लोगों के खिलाफ जिनके अगेंस्ट ऐसी complaints I. I hope it's clear to you now और, uh, कि क्या क्या disclosure requirements है। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जो कि कंपनी लॉ का पेपर इस बार देने वाले हों। हमने, हम इस सीरीज के अंदर कवर करने वाले हैं पिछले सालों में पूछे गए सभी ट्रिकी क्वेश्चंस को। सो, अगर आप भी इस तरह के सभी ट्रिकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशन जानना चाहते हैं तो नीचे दिए गए बेल आइकॉन को जरूर हिट करें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिए। Grasp it well.